खबरब यूपी के संभल से जहां जुनाप्थानक्षित्र के सेवानिवृत्र सिनानायक शिक्षक मलखान सिंग इन दोनों न्याय के लिए दरदर भटकनी को मचबूर हैं मलखान सिंग और बेटों के खिलाफ जमीनी विवात के तहत मुकदमे दर्ज करवाए गए हैं जिसको लेकर मलखान सिंग का कहना है कि उनको और उनकी परिवार को साज़श के तहत फसाने का प्रियास किया जा रहा है इसी को लेकर पिरित मलखान सिंग से बाचीत की लखनाउ सेवन टीवी संबाराता निकेत तिवारी ने कि उन्हें गलत आरोपों में और गलत तरह से फसाया जा रहा है हाला कि कुछ विवाद जमीन को लेकर चल रहा था उसको लेकर बात सामने आ रही है कि रंजिस तहत इनको फसाया जा रहा है हमारे साथ जुड़े हुए हैं यह संबल से आ हुए यह पिरित है क्या नाम है आप ऊपर ज्होंटा मात account मेरे आ मेरे अ मेरे पर वारी जं़ों के उसके ओपर लिखाया गया है हमारे गाओं के भारत और आने जो मिघलाया है फो गलारां उनसे जमीनी बीबाज चल आता जमीनी विवाद को लिए कर मैं रंजिस को लेखाया ने सुबागर है मैं सुभी खेट जोत ने घर से करीब 9 वजे के खेत पर गया खेत बिद्यालेक है में बिद्यालेक का प्रवन लगूँ और बहूं पर दो तीन महलाएं उनकी जब पहुंची तो मैंने उन्होंने मना किया हम खेत जोत ने नहीं जोत हम ghaon बापस चले गए जब गाउं बापस चले गए बहूं कि मतलब चस्मतित गवावी हैं वहाँ पर एक लड़की के भाई चचेर भाई ने वीडियो बनाया था उस वीडियो को दिखा करके हमारे लिए फटाया गया है लेकिन वीडियो में ना लड़की है ना और कोई चीज है ना कोई विवाद हुआ है इस तरीके का सर्थ हम सबसे किसांगपूर मादवे बिद्धेल है सरकार द्वारा मानता प्राफ्वत बिद्धेल है मैं घोंचली मैं उसका प्रवन दखूं और बराबर मैं उसके एक माँ अगस्त के महीने में अभी एक जो रोड में चली गई जमीन का बहारत की मा भूरी के नाम हुआ है और भारत के म जो आरोप लगा जा रहा है आपके उपर वह आरोप क्या है और क्या पूरा घटना करनता वो उसके बारें थोड़ा सा बता है मैं खेट जोत के घर चला आया और उसके बाद में उन्होंने यारूप लगाया है कि हम नीरे जो भारत की पुत्री है उसको खेट में पहले तो उन्होंने यह कहा था खेट में मार दिया और गलादवा के प्लेड़ पर ठांग दी बाद में पीम रपोर्ट के बाद में उनका के देकना है कि हमारी लड़कीगों इतना प्रतार्ट किया कि लड़की को गिरया नंगा किया मारा फीटा और उसके बाद में लड़की ने उन पारें कुछ वीडियोस भी इनके पास में हम उन वीडियोस को भी प्ले करेंगे ताकि जो लोग है उन तक यह बात पहुंच पाँचे और इस बात को समझ पाएं और आपके पूरे प्रक्रण में कितने और भी लोग है आपके परिवार में जिनको आरोपित किया गया इस पू लोग बीरपाल सिंग जो ग्रामपजा सदसे हैं जिनों ने स्वेम अपने नाम से ही इन लोगों से दावा डाला का फरजी वाड़ेगा ये बीरपाल के तहरे भाई ही सिरीपाल है हम छे लोगों खिलाब गलत और जूना मुकदवां तरिक करा है एक यह सिक्षक परिवार है इनके परिवार को फसाया जा रहा है इनके सभी पुत्र शिक्षक है और इक खुद भी स्वेम सिक्षक और प्रबंधक है कि स्कूल के तो सवाल ही उटता है जब बात कानून विवस्ता की हो कि प्रदेश में कानून विवस्ता दुरस्त है जिलों में पुलिस अपने काम कर तो आकिर क्यूस एक जिले के विक्ति को एक सिख्षक को संभल से निकल कर राजदानी लखनाओ का रुख करना पड़ रहा है यह एक बड़ी बात है हम प्रयास करेंगे एक खबर चनले के बाद में जिम्मदार इस खबर का संग्यान ले और ऐसे पीड़ितों को अपना जिला चोड़कर राजदानी लखनाओ का रुख ना करना पड़े के साथ में अनके त्यारी एवन टीवी लखनाओ